नमस्कार, सामुदायक अधिकारों और वन शासन से संबंधित इस कोर्स के तीसरे मॉड्यूल के छटे लेक्चर में आपका स्वागत है वन भूमी का किस प्रकार से इस्तिमाल किया जाता है? इस बात को प्रभावित करने के लिए समुदायों के लिए कानून में शामिल सभी पहलों पर विचार करने के बाद हमने कुछ ऐसे कोशल और व्यवाहारों को सीखा है जिनसे इन मुद्दों पर समुदायों के हितों की सर करने और उन्हें आगे बढ़ाने के लिए समुदाइर लीडर्स को सहायता मिल सकती है इस लेक्चर में हम एक ऐसे मामले में नजदीकी रूप से विचार करेंगे जिसमें उन कुछ पहलूं को स्पष्ट किया गया है जिने हमने इस पाठ्यक्रम में सीखा है इस पाठ्यक्रम क पहले लेक्चर में हमने यह देखा कि सरंक्षन के संबंध में सरंक्षित क्षेत्र प्रनाली द्वारा बनाए गए मूल यानि प्रिस्टीन द्वीपों की अलोचना की गई है क्योंकि इस से न केवल इसके बाहर के क्षेत्रों में मानव गती विध्यों में व्रिधी होती है बलकि इसके कारण उन क्षेत्रों में रहने वालों को भी भारी लागत अदा करने पढ़ती है जैसा कि हम सीख चुके हैं वनों में सरंग्षन के लिए अदूशित स्थानों के स्रिजन से संबंधित कानूनों और प्रक्रियाओं का वनाधिकार अधिनियम के अंतरगत वन में रहने वाले समुदायों के अधिकारों के साथ संघर्ष होता है इन अधिकारों में लगू बन उत्पादों पर उनके स्वामित्व का अधिकार तथा वन्य जीवों वनों और जैव विद्धा की सरंग्षना करने के लिए उनकी शक्तियां और कर्तव्य शामिल है इसलिए लोग आप से अक्सर ये पूछते हैं कि क्या समुदायों द्वारा अपने वनों के प्रबंदन की सोच एक जूटी बात है संभावित रूप से विगत काल में उन्होंने कभी उनका प्रबंदन किया ही नहीं और सुनिचित रूप से आज के बदलते समय में जो की 150 वर्ष के बाद है अंग्रेजों के शाशन के बाद और वर्तमान में देश के आर्थिक और सामचिक प्रदर्शे में इतना अधिक प्रिवर्तन हो गया है फिर चाहिए जन संक्या का विकास हो लोगों द्वारा वन आधारित आजीविकाओं और यहां तक की क्रश्री आधारित आजीविकाओं को छोड़कर दूसरे प्रकार की गतिविदियों का करना हो यह सभी शामिल है क्या यह वास्ताव में अर्द पूर्ण है कि समुदायं द्वरा अपने स्वेम के वनों का प्रबंदन किया जाए क्यों न इस विश्य पर बात की जाए क्योंकि सितनदी 17 गाओं है और उदनती 34 गाओं इसी प्रकार यदि पूर्ण चोटा से 36 गड़ में देखेंगे तो ग्यारा सेंचूरी और तीन राष्टी वनुद्यान और इस छेत्र को है यदि आप समझेंगे इस छेत्र में आदिवासी का बहुत गरीब तपका चाहे अतिविसिस्ट जन जाती कमार बैगा अबुजमारिया या पहाडी कोरबा यह जितने जो जन जाती हैं उसी छेत्र में निवास रहते मेरे घाओं उदनती सिता नदी का जो टागर इजवर के अंदर गत बीचो बीच बसा हुआ है और जो हमारे जो छेत्र में वर्षा उनिस से और असी से पहले लोग बाग बहुत अच्छा से सांत पूर जीवन यापन करते थे जंगल में लगुवन उपज दोहन करते हैं महुल पत्ता है तेंदू पत्ता है आउला बेहडा चार चिरवंजी भूई लीम कई अन्या ऐसे जंगली और सधियां है और कंद मूल का उप्योग करके अपने पूर्वज में अपने परिवार का भरन फोशन करते आ रहे थे परन्तु उन्ने सो असी में माने निया हमारे च्छतिजगड के पर्थम मुख्य मंतरी महदय अजीज जोगी जी ने रैपूर जिले का कलेक्टर था तो उसने हमारे साथ लोगों का पट्टा बाटने गया था उन्नी सोसी में जिसमें उन्नी सोसी में साथ लोगों को पट्टा बित्रण के अपने ग्राम पंचयात साइबिन कछार में और उसी दर्मियान में वहाँ पर जंगली भैसा जंगली भैसा कोई घैल वास्था में एक नाले में गिरा हुआ था तो उनको फारेश्ट के जो कर्मचारी ने कलेक्टर सहाब को बोले कि सर वहाँ पर जंगली भैसा गिर चुका है उनके लिए कुछ उपाय बताए तो पहले उन लोग ऐसी जंगली भैसा को देखने गए देखने जाने के बाद अपने ही गाओं के लोग फैरवाचार रहते अभी भी है वरतमाने भी पहले भी फैरवाचार जो है अगनी सुरक्षा के नाम से फारेश्ट वाले रखते थे तो उन्हें के दोरान में जोगी सहाब ने उस जगह को देखा कि यहां पर बहुत सारा वनभैसा है तो यहां पर एक वनभैसा के नाम से सेंचूरी बना जाए तो 1980 में सेंचूरी के नाम पे जंगल का सुरक्षा के नाम से वन विवाग ने सेंचूरी घुसित कर दिया उस जगह पर सेंचूरी घुसित करने के बाद भी वहां के जो लोगों को निस्तार के लिए जलव लकड़ी है तेंदुपत्ता आउला मौहा इस सब चीज अच्छी अपन हिसाब से वनोपाच का संग्रान करके अपने की सामने के जो बजार में बेचते थे और अला करके अपने परिवार का भरन पोशन करते थे इप पूरे चीज जो उन 1927 का वन कानून है या बाद बे उनीस सो असी की बात करें इप पूरे चीज है लोगों को जंगल विर से दूर करने का ही जो सेंचुरी नेशनल पार का जो सोच है उसी तरह से इसकी चलते आदिवासी और जंगल के बीच में दौंद पैदा कर ले और इसका में था वन भी भाग परन्तु सेंचुरी को खतम करके सेंचुरी नाम को खतम करके 2003 में टाइगर रिजोरव बना करके वहां से लगों वन पाज दोहन करना और गाउं इस तर में साधी ब्यावा में हार नहीं बजाना यानि कि गाउं के अंदर में कोई भी आदमी को 6 बजे से सबेर 6 बजे तक आना जाना में मना ही करना इस परकार की वन भाग के द्वारा 2003 से पूरा लगो बनो पच और वहां के जो वातावरन को सिधा सांती भंग की तरह नहीं होने दिया यानि कि पहले जी अपने इच्छा से अनुसार में हमारे चेतरे की जो पबलीत है किसान है खास करकर तो विशे सुजक पर आदिवासी है आदिवासयों में विशे स्पिश्टी जन्जाती के लोग ज़्यद्धा निवास रहते हैं कमार भुञज्या एक जो है अपने छेत्र में बहुआ आयात में पाये जाते हैं उनका जो मकसद है कमार भुण जगा कि जंगल से ही आश्रित रहते थे और जंगल से आश्रित होने के नाते वहां के जितने भी उनों पज दोहन करते हैं उसमें 6 महा का भरन पोसन जंगली से ही हो जाता था इंतिजाम चाहे बरसाद हो चाहे गर्मी हो चाहे ठंड के मौसा में हो 6 महा का जो निस्तार के लिए जो यू बनाते हैं पैसा का जो ब्योस्ता होता है कि जंगलों से ही आश्रित थे वसरते 2003 से शासन ने पूरी तरह लगू वनों पज दोहन कर संग्रान करना परती बंद किया गया है जैसे कि पर्मुकृप से तेंदुपत्ता है तेंदुपत था लेकिन 2003 से पूरी तरह परती बंद होन जाने कारान में अभी हमारे जो अभ्यारन छेत्रे के आर्थिक शेत्रे के लोगों को आर्थिक विकास के लिए कमजोर होना पड़ा है अभी जो छेत्रे में लगूब वनों पज की तहत पूरा-पूरी परती बंद लगा गया है परती बंद होने के कारान में छेत्रे के लोगों को मजदूरी करने में भी पैसा नहीं मिल पाता है मगर इस बीच में मैं विशेशकर सीतनदी और उधनती छेत्रे में काम किया मगर लोगों को संगठित करना लोगों के इस प्रक्रिया को बतलाना कि आपका पुरवजों से आपका जंगल का रिस्ता है आप जंगल आप रखे हैं तो यह पूरे प्रोसेस में उन्होंने कौफी संगर सकिया यहां तक कि कयो बार राइपूर दिल्ली भोपाल बने संगर से उनका जारिला और इसी सिलसिले में 2005 जब 2005 का जो वन अधिकार कानून जो अनुसुची जन ज इस छेत्र की लोगों ने दस से पंद्रह दिन तक के दिल्ली के उस सडक में बैठकर इस अंदुलन का जब यह कानून पास हुआ तब थोड़ा उमिज जगा कि अब थोड़ा जो द्वन्द पैदा हुआ है उसको पास के पास में लाया जा सकता आदिवासी और जंगल को मग जब इसमें क्योंकि जो अभ्यारणा और राष्टी वनुद्यन या नेशनल पार्क में लोगों को उस छेत्र से विस्थापित करने की बात करता है और हमारा जो एरिया जो है ना को एरिया में बसा हुआ है एक बफर एरिया बोलते हैं को एरिया बोलते हैं टागर जोड़ क लगनी तक के परतिबंधित है बसरते हम एक संगठन में जूड़े होने के नाते हमको थोड़ा सा अपने छेत्र में संस्था की ओर से कान्हुन का बहुत बड़ा सुझाव दिया जाता है अब कान्हुन के दर्म्यान में हम अपने 2005 में जो वन अधिकार अधिनियम कान्हुन जो बना 2005-2006 में संसोधनियम 2012 में उनके तहत में हम व्यक्तिगत अधिकार के लिए दावा फाम में भरे थे लगभग प्रया-प्रया 75-60% लोगों को व्यक्तिगत वन अधिकार पत्र प्राप्त हो चुका है लेकिन वहाँ पर एप्पैर कान्हुन के तहत में हम अपने पू जगह को हम डेपलप्मेंट करने के लिए प्रसासन को अपने जन्पद इस्तर पर हम एक फाइल बना करके चार-पांच पंचायत के जो गाउं के अभी तक दिये हैं लेकिन वह सासन तरफ से हमको टागर होने कारण हमा को समुदाइक अधिकार से वंचित किया जा रहा है तो जिसके कारण हमारा जो छेत्र में मुल्भु सुविध है ना सडक निबन पारही ना बिजली नहीं है ना कुछ अस्पताल नहीं ना सिक्षा नहीं आज के परिस्थिती में जिससे हमारे छेत्र में बहुत भेंकर समस्या पैदा हो चुका है राष्टी वनोध्यान और नेशनल पार्क के नाम से जो सबसे गरीब तपका का आदिवासी है वो यदि विस्थापित हो जाते हैं तो विस्थापन एक बड़ा खत्रा यदि छोटा सा चतिसगर को में भी देखोगे तो बहुत बड़े जनसंख्या को वहां से निकलना पड दिया है धारा तीन एक जा जिसमें जंगल का प्रबंधन ग्रामसभा के माध्याम से जो इस छेत्र में राष्टी वनोध्यान और नेशनल पार्क में भी ये काम किया जा सकता है जो आदिवासी हो जंगल को पास मिलाता है फिर यदि आप देखेंगे धारा तीन एक गा जो इस छेत्र में वन उपस संग्रहन करने के लिए जो प्रतिबन 2003 से लगा है चतिस गड़ में मैं देखता हूं सीता नदी उतंती काम किया 2003 से वहां तेंदू पत्ता तोड़ना मोहलाई पत्ता करना मौहा बिनना जो भी वन उपस संग्रहन करने के लिए 2003 से पूर्णरुप से प्रति बन देते हैं आज यदि आप साड़े 400 रूपया प्रति सेकड़ा तेंदुपत्ता का है मगर वहां के जो 17 गाउं है या सीता नदी के 34 गाउं है वहां तेंदुपत्ता संग्राण नहीं कर पारा है वो जो जिसका रिस्ता जंगल से था जिनका आज भी का जंगल से था कमजोर पहल हुए हो रहा है कि जैसे की वन विभाग को हमारे छेत्र में पूरा जंगल को सोब दिया था जिसमें की वन को सुरक्षा करने के लिए हजारों कड़ों रूपया विश्व अब्यां से पहले भारेष्ट वाले गाह में वन प्रवंधन समेति के माध्यम से एको ट कि अवसर के लिए प्रियास किया गया था लेकिन उसमें फारेष्ट के फारेष्ट वाले को जो गाहों के लोगों के साथ में तालमेल को तालमेल नहीं बनने करण तालमेल की मतलब वहा है कि जंगल जो है ना गाहों का है जंगल हमारा है और फारेष्ट वाले उसका वहावा प्रवंधन की बात है वन उपज संग्रहन की बात है यदी वन अधिकार कानून में मिल जाता है उस ग्राम सभा को समधाई का अधिकार करने के बाद यदि मिल जाता है तो प्रबंधन का भी अच्छा रिस्ता बनेगा और वन उपस संग्रहन करने का जो यह है वो भी होगा मगर जो इस कानून में में हैं कि ग्राम सभा तै करेगा कि जंगल का प्रबंधन हमें कैसा करना है उसमें फोरवनी कमेटी के जो CFMC की बात किया है जिसमें 15 से 10 लोग CFMC बनेंगे अपने गाउं के मेनेजमेंट का प्लान तयार करेंगे ये सारा चीज इस कानून में जो दिया है जो वन कानून में आदिवासी और जंगल का द्वंधन पैदा किया था उसको यदे हम एफारे के तहक पास मिला सकते हैं लोगों का रिष्टा और बढ़ा सकते हैं और जंगल में लोगों के भागेदारी जो आज जो जलवायू पर उसका यही एक रास्ता है कि जब तक समाज को ग्राम सभा को आप उसमें भागेदारी नहीं ला सकते हैं तब तक आप ना जंगल बचा पाएंगे ना जलवायू परिवर्तन जैसे समस्या से लड़ पाएंगे क्योंकि जलवायू परिवर्तन में आपको काम करना है या उसमें जो हो रहा है उसके रोक ना इसका भी मार सबसे पहले उसी आदिवासी को पड़ेगा जो कम तपका का कि संगरक्षन भी करना है उसके बाद उसको दोहन भी करना है इसटेप के गावं का सोचथा बसरनतु फारेश्टय वाले वन विभा के द्वारा में ब्यास्थापन के नाम पर पूरे गावाले को बिखराव कर दिये ilBY सबसे ब्यस्थापन के नाम से गाहंवाले के पास आवाज जाता है तो गाहंवाले पूरा चीर जाते हैं अभी भी फारिष्टे वाले के नाम से चीर चुके हैं कि जो प्राकृतिक बनभैसा था उदंती अभैरन में वह बनभैसा प्रया प्रया बिलूप्त हो चुका है जिसक जिसमें कि गांवाले को किसी परकार का सुझाव नहीं लिया जाता ना किसी परकार का गांवाले के पास जाकर फराष्ट वाले इसके समन्द में बात नहीं करते 36 गड़ में जो वन अधिकार कानून के क्रेयनोयन के संबन्द में देखें तो सरकार क्या है इसको योजना के द्रिश्ट्री से देखा जबकि एक कानून है और कानून एफारे का आत्म ही बोलता है कि जो एत्यासी का अन्याय हुआ उस अन्याय को दूर करने के लिए कनून मने जहां लोग काबिज है उसका उसका अधिकार पत्र देना है जिस जंगल में जो समधाय जहां से उनकी आजिविकत जुड़ा हुआ है उस जंगल को उस ग्राम सभा को देना है तो इन्होंने योजना के जैसे पट्टा बाटने का जो प्रक्रिया किया एक लाग, दो लाग, ऐसा गिंती गिनाते रहें, मगर वो कितने जमीन में काभीज है, क्या है, उसको सही ढग से करना, और इन्होंने तो समधाईक के नाम से, जो धारा तीन एक, जो आजिविका के लि धारत तीन दो के तहात जो समुदाई का अधिकार दिये और उन्होंने उसी को बोलते रहा कि मैंने समुदाई का अधिकार दे दिया जबकि धारा 3.1 के तहद जो है उसमें लोगों के आजीविका का जितने भी वन उपट संहरन करने का है, प्रबंध करने का है, परमपरा से उनके देवी देमता का इस्थान हैं, जो भी जो प्रक्रिया जो उनके परमपरा सहे чलना है, वो सभी अधिकार को उसमें देने का है, इसके साथ साथ वन ग्राम को राजास्व गाहों में परिवर्तन वारा जो हिस्सा था, उसको भी जितने जमीन में काबिज था, उतने जमीन को उन्हों राजास्व गाहों से वन ग्राम में परिवर्तन कड़े, उसके अलावा एक इन जमीन, ना कभी खेल मैदान के लिए, ना क अभी किसी के लिए कोई चीज नहीं तो ऐसे भी जो तरीके हुए ना वो गलत तरीके से इसके चलते 36 गड़ में सीए फार मंच जो काफी पूरे जिले में अलग-अलग संधान के अलग-अलग संस्था हैं संस्था के लोग जुड़े हुए हैं जिसका परमन का भाट करते हैं जो सी फार के जिदने मुद्दे हैं उसको इस कलेक्टर जब रिस्तर में जितने उसमें हलकरना चुछाइज जो मुख्य सचीव है या ट्राइबल डिपार्टमेंट है उसमें चर्चा करने वाद है जो करने जो चीश को जोड़ा कर आज समताई जो अधिकार है यदि मैं जिस छेत्रा में काम कर रहा हूं उस छेत्रा में सितय नदी, गरिया बन जिला और नगली, गरिया बन जिला chamado मैन्पुर में अभी करीब उन्चास गाउं म है ऐनकिमी है ज्यादा है, यह भी मिला है, गर धालतीनिक के ताहत अदिकार मिला है तो रहा सवाल है जो बन अधिकार कानून के तहत में हमारे जो आदिवासी हैं गैर आदिवासी भाईयों को 13 दिसंबर 2005 से पहले जो काविज था यानि कि 13 दिसंबर 2005 से पहले काविज था जैसे कि आदिवासीयों को 2005 से पहले काविज होना बताया गया था कानून में और गैर आदिवासीयों को तीन पीड़ी यानि कि 1930 का निवास होना जरूरी है तब जाकि उनको पट्टा मिलेगा इसी परकार के जो वन अधिकार कानून क किया गया था। उस समीति में AST, AC, OBC सभी जातीयों की सदस्य था। उसमें महला सदस्य थे और गाउं की ग्राम सभा में इस बात का टाहि किया गया कि 2005 से पहले कि काविज है सभी लोग आवेदन फाम गाउं की ग्राम सभा में भरकर जमा कर सकते हैं, तो प्राय प्राय सभी लोगों ने जमा करना चालू किया, तो जमा करने के बाद उसको एक नजरी नक्सा बनाना पड़ता है, उनको एक नाप देना पड़ता है, तो पटवारी एक पटवारी था, एक पटवारी के इंदर गोटे 15-20 प अभी बास उनके हम नजरी नक्सा बना करकर पूरा फाईल बना करके हम ग्राम की ग्राम सभाव में जम्माय किया गया करकर दे थे जावक की ग्राम सभा हित्तो है बात किसका पात रहाई वेज़नों किसके बाद 되면 ग्राम पंचयात में ग्राम सभा की जो फाइल थी ग्राम पंचयात में जमा किया और ग्राम पंचयात उनके उपर कारवाही चालू की ग्राम पंचयात में जितना कारवाही होना था उतना कारवाही हुआ उसके बाद हम खंड स्तर जो समेती है खंड समेती बलाक स्तर रिया और मुझला का समेति में जमाय किया तब जाके हमको दोजार आठ नौ में पहले बार गुळुक्ड मिला गया अद् éस तब जाके हमारे अथक परियास समेति की अथक परियास ग्राम-सहभा के ते कपरियास के बाद में तीन में जाकर के मेरे यहां लगभग 80% लोगों को वन अथिकार की पट्टा मिल चुका है और समय समय पर इनके समन्द में फारेष्ट विलेज है अपने छेत्र में फारेष्ट वाले ध्यान नहीं दे रहे थे तो हम अपने इस्तर पे अंदोलन शुरू किया रोल पे चक्का जाम क करना चालू किया उसके बाद क्लेक्टर को आवे धन देना पड़ा स्धियाफों को अवे दन देना पड़ा बार-वार आपिस का चक्क्र लगाते लगाते ही अपना जो काम हुआ है आसानी से हमको वन अधिकार जो पत्र है नहीं मिल पाया है, इसमें संगर्थ करना पड़ा तब जाके हमको मिला है, अभी भी हमारे जो कोरी एरिया में जितने भी फायर के तहत में समुदाएक अधिकार बचा हुआ है, इसके लिए हम आगे भी कारवाही के लिए तयार हैं, आ सिये फारमंज के साथ जोड़ना, पूरे राज्या के साथ जोड़ना और इस सब को जोड़ने का जो काम सिये फारमंज ने किया है, इस तरह से 36 गड़ में काम हुए है, मगर जो सरकार की जो नियात है, वैक्तिगत को ले है, वन विभाग का नियम है, वैक्तिगत देने के ल लोगों के आजिविका है ग्राम सबा को आपको समधाई का अधिकार देना पड़ेगा तभी जंगल का अच्छा प्रबंधन लोगों का आजिविका भी मजबूत होगा जो जंगल छेत्रा में रहने वाला साथ साथ में जो विστथापन का जो सेंचूरी नेशनल पार करा राश्टिवन उद्यान से जो बड़े तप्ते में विस्थापित होने वाले हैं उनका भी जो विस्थापन है वो रुकेगा और लोगों की भागेदारी लोगों की मने रिस्ता जो आपने 70 साल में आपने दूर किया और रिस्ता भी कायम होगा जानवर भी रहेंगे लोग भी रहेंगे और जंगल भी रहेंगे हमारा सिये फारमंच का हमारा यहीं मानना है हमारे जो उदंती छेतर में जैसे की वन अधिकार कानून को किर्यान वेन कैसे करना है इनके सम्मध में पहले जो कानून पास हुआ तब फारेश्ट के जो कर्मचारी अधिकारी लोग एक नाव मुड़ा में कार्य सला रखेते दो हजार चैसात में उसमें वो अपने अपने ही लोगों को बुलाया था पबलीत को नहीं बुलाया था लेकिन हम जो कुछ पहले जानकारी थी उसी जानकारी के अनुसार गाउं के लोगों को गाउं गाउं में जाकर के बोलना पड़ा कि देखो भाई आप 13 दिसमबर 2005 से पहले अगर इस गाउं में निवास हो और उस इसमें डाकुमेंट भी जो पूर्व में जो भी रसीद है या अपने घर की कोई परकार की काक जाग है उसको वहां पर सगलंगना करना पड़ेगा साबूत के लिए तो सभी ने हम 17 गाउं के लोग गाउं में जाके बैठक के बैठक तो हर महां होता था पहले बैठक होने के बाद इसके लिए पुरा तैयारी जोर सोर से शुरू हुआ तो हम पुरा फाम भरें लेकिन कई फाम जो है ने दस्ते किया गया कई फाम पर विचार नहीं किया गया तो गाउंवाले ने थोड़ा सा आक्रोस जताए कि ऐसा क्यों होता है तब जाके हम एक बार ठान लिया कि अभी एक वक्त है कि हमारे जो डियाफो सहाब है और कलेक्टर सहाब को हम ए दिये थे सुझना दिये थे कि हम वन अधिकार के समन्ध में आओ छेत्रा के मुलभूत के समन्ध में यहां पर हम एनेच एक सोतीस जो उपने रयापूर देभोग जो मार गया उनको नौ घंटा त बहुत मुश्किल से अपने जो एस्डम सहाब आये सभी ने बैठ कर सभी गाउवाले को साथ बैठ कर वो इस पॉर्सेजिस को समझाया और समझाने के बाद कुछ पॉर्सेजिस को हम फाइनल कर दे तब जाके हम अपना जो धरना फर्दसन चकाजाम को आपस ले तब जाके क कुछ लोगों को वहां पर पट्टा मिल गया है अब कुछ लोगों को अभी भी बाकी है आज परियन तक भी कई लोगों को पट्टा नहीं मिल पाया है कि एफारे के तहत जिन ग्राम सभाओं को करीब ओन्चास गाउं में जो सिय फार मिला है मगर उसके बीच में जो 17-18 जो ग्राम सभा है जो धंटरी जिले के नगरी ब्लाग और गरिया मंद जिले के नगरी गरियामंद ब्लाग और महिंणपूर ब्लाग में जो ग्राम सभा थोड़ा आगे आकर अपने परंपरिक सीमा का प्रबंधन कैसे कर रहा है तो ग्रामसभा में जो कानून के धारा पाँच के तहथ, C.F.M.C. कठन किया, ग्रामसभा, फिर C.F.M.C. कठन करने के बाद उन्होंने अपनी परमपरिक सिम्या को GPS से नपाई किया, फिर उसके बाद ग्रीन पाइंट के द्वारा, ग्रीन पाइंट बनाकर अपने जंगल का जो घनत्व है, उस घनत्व को निकाला, ग्रामसभा के द्वारा तीन या चार लोग ठेंगा पाली के माध्यम से जंगल का प्रति दिन रख रखाओ करते हैं, उस बीच में प्रति दिन रजिस्टर में इंटरी होता है कि आज जो देखने गये हैं, वो लोग जंगल में क्या देखा, कई कोई जानवर मिला क्या, या कोई लकडी काट कर ले जाने वाले लोग मिले क्या, इस तरह की जो प्रक्रिया चला है, साथ-साथ में उन्होंने अभी प्रक्रिया चलू किया है कि अभी जंगल में जो जानवर है, आज के दिन में जंगल में भी जानवरों को खान के लिए नहीं मिला तो इन्होंने करीब दो से धाई हजार अठारा से उननीस ग्राम सभाने धाई से तीन हजार के बीच में सीड़ वाल तयार किया अभी जुलाई के अंतिम में बरसात में उस सीड़ वाल को डालें ताकि जंगल के जानवर को भी जंगल में जिस तरह सबजी खाने को उनको भी मिले जो कम पूर जो कमी हो रहा है वो पूर्ती कैसे हो ताकि खेट के जो फसल है उसको नुकसान ना करेंगे और वो जंगल में ही उनका एचर तो ग्राम सभा इस तरह का अलग अलग प्रक्रिया फिर उन्होंने अपने से नरसरी तयार किया जैसे लौट है उस जंगह में पौधर उपन करने की बात कर दा दूसरी तरह बात है कि जंगल से जो छोटे-छोटे नाले निकलते हैं उस नाले में नाला निकलने से क्या है जंगल के जो पेड़ हैं उनके जड़ बाहर हो जाते हैं मिट्टी का कटाओ मृदा छरन होता उसको रो इतना चोड़ा इतना मुच्छा बोल्डर चेक बनाया जाएगा यहां यह बनाएगा इस तरह से पूरे चीज प्लानिंग करके ग्राम सभा में ग्राम सभा के लोगों ने बकादा प्लानिंग किया हर जगा कौन सा छेतर चराई होगा कौन सा जगा से जलावान लकड़ी लाया जाएगा कौन से जंगल को बढ़ाने के लिए थिनिंग का प्रोसेस किया जाएगा कौन से यह को बिलकुँ संरक्षित किया जाएगा जहां से केवल वनुपच के लावा कुछ भी नहीं लेंगे यह इस बारे में संक्षित जानकारी थी कि 36 राज्य के सीतनाडी और उदंती टाइगर रिजर्फ में रहने वाले समुदायों द्वारा किस प्रकार से वन्य जीवों के सरंग्षन तथा लगू बन उत्पादों के प्रबंधन में अधिक भूमिका का समर्थन किया है हम यह देख सकते हैं कि उन्होंने किस प्रकार से अपने हितों की सरंग्षा और उन्हें आगे बढ़ाने के लिए कानून और कानूनी प्रक्रियाओं की अपनी समझ का इस्तिमाल किया और साथ ही उन कोशलों और व्यवहारों का उप्योग किया जिने हमने इस मॉड्यूल में इस से पहले जाना था कुछ अन्य उदारन भी हैं जिन पर हम संक्षित रूप से विचार कर सकते हैं एतिहासिक उदारन जो बहुत ही जाना पैचाना है वह उत्राखंड में कुमाउ की वन पंचायत का है जहां पर उन्हें किसी भी छेतर को वन पंचायत घोशित करने और उनका स्व्यम ही प्रबंदन करने का अधिकार मिला था और इसी के कारण वहां पर बहुत अधिक वन सरंख्षन हुआ उनकी आज़ी का संबंदी आवशक्ताइं पूरी हुई उन्होंने वन का प्रबंदन बहुत सावधानी से किया उन्हें वनों से कुछ आमदनी भी हुई और मोटे तोर पर उनका अधियन किया गया और ये देखा गया कि समुदाइक वन आरक्सित वनों की तुलना में अच्छी स्तती में है और आरक्सित वनों पर राज्य के वय की तुलना में उन वनों को इस स्तती में लाने या बनाए रखने के लिए प्रबंदन लागत भी बहुत कम है और इस प्रकार ये लागत प्रभावी और सरंक्षन उन्मुक है जो कि आरक्षित वनों में नहीं है जैसा कि हम जानते हैं कि वन पंचायतों और साहती आरक्षित वन संदर्वों में समुदाइक वानेकी में विफलताय भी देखी गई है लेकिन स्थानिय समुदायें द्वारा वहनिय उप्योग के लिए वनों के सफल प्रबंदन में अनेक उधरण वन पंचाहित द्वारा प्रस्तुत किये गए नविन्तमुदारण जो अभी पूरवी मारास्ट्रा से उभर कर सामने आ रहे हैं जहांपर एफारे के अंतरगत प्रिस्तितियों के सन्योजंदवरा हजारों कावों को वन अधिकार प्राप्त हुए हैं और उनमें से सेक्ड़ों उन अधिकारों के इस्तेमाल में वनों के प् प्रबंदन प्रिदर्शे की तुल्ना में उच्छतर लाप्राप्त हुए हैं समान उत्पाद अनिवारे रूप से गाम वासी जो बांस की कटाई के संबंद में किवल श्रमिक थे अब बांस संसादनों के मालिक है वे अब बहतर लीवरेज रखते हैं और तुल्नात्मक मिलने वाले कीमतों की तुल्ना में पांच गुणा कीमत प्राप्त करने में समर्थ हुए हैं इस प्रकार वास्तों में उन्होंने बहुत अधिक आर्थिक पूंजी का स्रिजन किया हैं उन में से कुछ इसका बहुती विवेक पूर्ण रूप से इस्तिमाल कर रहे हैं जैसे CFR प्रबंदन के अंदरगत पूरी महारस्टा से बहुत ही रूचिकर किस्म के प्रियोग उपर कर सामने आ रहे हैं जिसमें पेशा के अंदरगत उनके प्राप्त वन समवर्दन भी सामिल हैं और वे विबिन परकार की गतिविदियों की भी कोशिश कर रहे हैं फेडरेशनों के भी उधारन है जिसका गठन 80 ग्राम सभाव को मिला कर किया गया ताकि तेंदुपता की अधिक प्रभावी मार्केटिंग की जा सके और वे तेंदुपता ठेकेदारों से बहतर कीमत प्राप्त करने के लिए उनके साथ मोल भावी कर रहे हैं हलांकि ठेकेदार लॉबी द्वारा भी जो राजमाइस की जारी है लेकिन ये राजनितिक अर्थ वैवस्ता के मंथन की संपून पर किरिया है क्योंकि समुदायों द्वारा अपने वन संसादन का नियंदरन करने का प्रयास किया जा रहा है ऐसे भी उदरन है जहां पर बहुत ही अपक्षे हो चुके वनों को नरेगा से प्राप्त निधियों जल विभाजन विकास से प्राप्त निधियों पहले से मौजूद अन्य विबिन सरकारी कारेकरमों से प्राप्त निधियों का निवेश करके वनों को पुनर जिवित किया साथ ही इससे पहले उडिसा से अनुपचारिक समूदाइक वानिकी के उधारन भी मौजुद रहे हैं जहां पर समूदायों द्वारा वनों के अपक्षे के कारण जलाओ लकडी और चरागाओं की बड़ी कमी का सामना किया और हजारों समूदायों द्वारा अपने छोटे छो चेत्रों के रूप में मानने ता परदान नहीं की गई हैं इसका एक कारण ये भी है कि अनुपचारिक रूप से प्रबंदित व्यवस्ताओं में से अधिकांस आधिवाशियों और गैर आधिवाशियों के मिश्रित समूदायों के बीच में विक्सित हुए हैं और किसी ना समूदायों में से अधिकांस हिस्सा अभी भी एफारे के कारिय चेत्री से बाहर हैं आशा है कि अन्तत इनको शामिल कर लिये जाएगा और हम उडिशा तता मध्य भारत के अन्य हिस्सों में समूदायों की प्रबंदन का नाट के विस्तार देख पाएंगे जहां पर समूद इसी के साथ यह वीडियो समाप्थ होता है जिसमें हमने सरंग्षन कानूनों और वनवासियों के अधिकारों के बीच में संघर्ष के बारे में इस पाठ्यक्रम में सीखी गई कुछ बातों को व्यवहारिक रूप से लागू होते हुए देखा है हम यह देखने में सक्षम हुए कि किस प्रकार से समुदायों द्वारा सीतानाडी उद्धन्ती कशेत्र में कुछ महत्वपून कौशनों का इस्तमाल संभव हो पाया और साथ ही हमने इस पाठ्यक्रम में इससे पहले सीखे गए कुछ कानूनों को उनके द्वारा लागू किया जाना भी देखा इसे देखने के लिए आपका धन्यवाद